हमारे देश में कभी भी कुछ भी हो सकता है। हमारे देश के प्रधानमंत्री कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। ऐसा ही उन्होंने 8 नवंबर 2016 में किया। अचानक रात को आते हैं और कहते हैं कि आज से 500 की और 1000 के नोट बंद, और तर्क ये देते हैं कि ऐसा करने से देश का काला धन पकड़ा जाएगा और देश का आतंकवाद, बढ़ता हुआ आतंकवाद कम किया जाएगा। तो देश की जो भोला भाला, जो भोली भाली जनता है, ये बेवकूफ़ बनते हुए इस निर्णय का स्वागत करती है। पर आज एक साल होने को जा रहा है, सवाल ये उठता है कि क्या देश का काला धन पकड़ा गया है? क्या देश का काला धन नष्ट किया जा सका है? क्या देश की बढ़ती हुई आतंकवाद को रोका जा सका है? जवाब है जी नहीं। और इस बात को साबित करता है आरबीआई का ईयरली रिपोर्ट जो कल निकला है। आरबीआई का ईयरली रिपोर्ट ये साबित करता है कि ये कोई सोची समझी निर्णय नहीं थी, बल्कि ये एक तानाशाही राजा की, एक अहंकारी राजा की अहंकार भरा हुआ निर्णय था। और इस बात को मैं आज आपको साबित करके दिखाऊंगा। आरबीआई की ईयरली रिपोर्ट में यह बताया गया कि 99% कैश, जो निन्यानवे प्रतिशत, जो 99% 500 के और 1000 के नोट सर्कुलेशन में थे, वो बैंक में वापस आ चुके हैं। पंद्रह लाख चौवालीस करोड़ रुपए, पंद्रह लाख चौवालीस हजार करोड़ रुपए जो सर्कुलेशन में थे, उनमें से पंद्रह लाख अट्ठाईस हजार करोड़ रुपए बैंक में वापस आ गए हैं। तो मोदी जी का ये दावा था कि जो काला धन है वो पकड़ा जाएगा। अरे भैया, सारा पैसा तो बैंक में वापस आ गया है, तो कहाँ है काला धन आपका? आपने तो लीगलाइज कर दिया काला धन को। जितने काला धन था सारा आपने वाइट में बदल दिया मोदी जी। जनता बेवकूफ नहीं है, जनता को अब दिख रहा है कि जितना काला धन था कैश में, अब वो वाइट मनी बन चुका है और अब लोगों के बैंक में और सिक्योर होकर, महफूज होकर रह गया है। और मुझे समझ नहीं आता ये बात कि ब्लैक सुनते ही, काला धन सुनते ही क्यों मोदी जी को और हमारे मोदी भक्तों को ऐसा लगता है कि सारा का सारा काला धन सिर्फ कैश में है, नोटों में है। बल्कि सच्चाई ये नहीं है। सच्चाई सुनकर आप दंग रह जाएंगे कि काला धन का सिर्फ एक परसेंट कैश में है, सिर्फ एक परसेंट। और इस एक परसेंट को पकड़ने के लिए मोदी जी ने पूरे देश में एक तहलका मचा दिया।
इतने लोगों को परेशान कर दिया, और वो भी एक परसेंट आप पकड़ नहीं पाए, और बाकी 99% मोदी जी कब पकड़ेंगे आप? जो बाकी 99% काला धन जो लोगों के स्विस बैंक में है, जो लोगों ने, जो लोगों ने उन्हें सोने में बदल दिया, किसी काइंड में रखा है लोगों ने, फ्लैट खरीद कर रखा है लोगों ने, ज़मीन खरीद कर रखा है लोगों ने, उसे कब पकड़ेंगे मोदी जी आप? ये एक परसेंट पकड़ने के लिए मोदी जी आपने सौ से ऊपर जाने ले ली। कितने लोग हार्ट अटैक में मर गए जब एटीएम के लाइन में खड़े थे, कितने बच्चे अस्पताल के दरवाजे पे मर गए क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे कि अस्पताल में अपनी इलाज करा सके वो। मैं तो कहता हूं कि एक जान भी अगर आप लें तो उसकी कीमत नहीं चुका सकते। मोदी जी आपकी ये नोटबंदी ने सौ से ऊपर जानें ले ली हैं, कैसे चुकाएंगे इसकी कीमत आप? और ये एक परसेंट जो काला धन है इसे पकड़ने के लिए आपने देश में इतना बड़ा ब्लंडर कर दिया, तो पता नहीं 99% काला धन जब पकड़, पकड़ने को निकलेंगे आप तो क्या कर देंगे देश का हाल, आप नष्ट करके रख देंगे इस देश को। आगे बढ़ते हैं, मैं आपको एक और सच्चाई बताता हूं, सच्चाई से रूबरू करवाता हूं मैं आपको। ये उन मोदी भक्तों के लिए है। अगर आपको बुरा लग रहा हो मेरी वीडियो, मेरी बातों का आपको बुरा लग रहा हो तो आप ना देखें वीडियो, रोक दें आप वीडियो को अभी। पर हाँ, अगर सच्चाई सुनने की आप में हिम्मत है, अगर आप में सच्चाई सुनने की क्षमता है तो सुने। मोदी जी ने जो ये 2000 के और नए 500 के और 2000 के नोट छापे हैं, इन्हें छापने में मोदी जी ने 21,000 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। The cost of printing the new 500 and 2000 rupees currency note is 21,000 crore. आपको पता है इन 21,000 में इस देश का क्या-क्या किया जा सकता था? कितने रोजगारों को उनकी रोजी दी जा सकती थी, कितने अस्पताल बनाए जा सकते थे, कितने स्कूल बनाए जा सकते थे। पिछले 70 सालों में जिन किसानों ने अपना कर्ज नहीं चुकाया है उनका कर्ज चुकाया जा सकता था, कितने गरीबों का घर बनाया जा सकता था। पर जी नहीं, मोदी जी ने अपने अहंकार में आकर यह निर्णय ले लिया। और एक और अहम सवाल मैं मोदी जी से पूछना चाहता हूं कि मोदी जी, आपने जो ये 21,000 करोड़ रुपए खर्च किए हैं 500 के और 2000 के नोट बनाने में, ये कहां से लाए आपने? क्या ये आपकी जिंदगी भर की कमाई थी? जी नहीं, ये जनता की दी हुई टैक्स थी जो आपने यूं ही गंवा दिया। इसका मुनाफा क्या हुआ? शून्य। What is the profit? Nothing, zero, nothing, no profit at all. तो जनता की दी हुई 21,000 करोड़ आप ऐसे ही गंवा देते हैं।
फिर भी भक्तों को लगता है कि जी नहीं, demonetisation is a success, demonetisation से अच्छा कदम कोई हो ही नहीं सकता। और इस डीमोनेटाइजेशन की वजह से जब ये डीमोनेटाइजेशन हुआ था, नोटबंदी हुआ था, तो हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी कहते हैं कि डीमोनेटाइजेशन की वजह से इस देश का जीडीपी दो परसेंट से कम हो जाएगा, मनमोहन सिंह जी कहते हैं। तो नरेंद्र मोदी जी लोकसभा में जाते हैं और कहते हैं कि कोई हार्वर्ड से आया है और कोई बड़ा इंटेलेक्चुअल है और कहता है कि देश का जीडीपी दो परसेंट से कम हो जाएगा क्योंकि नोटबंदी की है मैंने। और सारे बीजेपी के एमपी बड़े जोर से ठहाका लगाकर हंसते हैं मनमोहन सिंह जी के ऊपर। और एक महीने से कम में भी इस देश का जीडीपी दो परसेंट से कम हो जाता है। एक ऐसे प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री हमारे देश के मनमोहन सिंह जी, जिनकी प्रेडिक्शन इतनी स्ट्रांग है, उन्होंने कह दिया दो परसेंट, तो ना दो परसेंट से ज़्यादा ना दो परसेंट से कम, एग्जैक्ट दो परसेंट से जीडीपी कम हो जाता है। ऐसे इंसान की मजाक उड़ाते वक्त आपको शर्म नहीं आई मोदी जी? मोदी जी अपने पूरे इलेक्शन कैंपेन में ये दावा करते रहे कि भाइयों बहनों, मैं इस देश का करप्शन खत्म कर दूंगा। आपको पता है डीमोनेटाइजेशन की वजह से हमारा भारत एशिया का नंबर वन करप्टेड कंट्री में इंडिया का नाम आ गया है। और ये मैं नहीं, ये फोर्ब्स कहता है। फोर्ब्स की मैगजीन में ये बात छापा गया है कि एशिया का सबसे ज़्यादा करप्ट देश, करप्ट कंट्री हमारा इंडिया है, हमारा भारत है। क्या आपको इस बात का दुख नहीं? और ये डीमोनेटाइजेशन नोटबंदी की वजह से हुआ है, डीमोनेटाइजेशन की वजह से हुआ है, जब लोग अपने काले धन वाइट में बदलना शुरू कर दिए। Modi ji has legalised black money and has helped people in converting their black money from black to white. फिर मोदी जी ने यह भी कहा कि मैं नोटबंदी इसलिए कर रहा हूं ताकि इस देश का जो, देश में जो नकली नोट छपकर पाकिस्तान से आ रहे हैं उसे मैं रोकना चाहता हूं। नोटबंदी की उन्होंने, नए नोट छापे दो हज़ार के। अब वो दो हज़ार के जो नए नोट छापे मोदी जी, वो भी पाकिस्तान से छपकर आना शुरू हो गए। तो इसके बारे में क्या कहेंगे मोदी जी आप? क्या ये अब दो हज़ार के नोट भी आप बंद कर देंगे, इसे भी बैन कर देंगे आप? क्या फिर से देश का नुकसान करेंगे आप? क्या फिर से देश की जीडीपी को नीचे ला देंगे आप? क्या फिर से आप जाने लेंगे इस तरह नोटबंदी करके? क्या करेंगे आप? और एक आखिरी अहम सवाल के साथ मैं इस वीडियो का समाप्त करता हूं, वीडियो को समाप्त करता हूं कि क्या बीजेपी में ऐसे एक भी एमपी नहीं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एक भी मिनिस्टर नहीं जिनके पास काला धन ना हो? मैं तो कहता हूं ऐसी एक भी एमपी ना हो जिसके पास काला धन ना हो। सारे एमपीओ के पास काला धन है, सारे मिनिस्टरों के पास काला धन है। क्या अंबानी जी के पास काला धन नहीं? क्या अडानी जी के पास काला धन नहीं? क्या मोदी जी के मित्रों के पास काला धन नहीं? क्या अमित शाह जी के पास काला धन नहीं? क्या राजनाथ सिंह जी के पास काला धन नहीं? किसके पास काला धन नहीं है? सबके पास काला धन है। क्या हमारे अरुण जेटली जी के पास काला धन नहीं? उनके पास भी काला धन है। तो क्यों नहीं पकड़ते मोदी जी उनको आप? क्या वो पकड़े गए? क्यों नहीं पकड़े गए? अगर नहीं पकड़े गए तो आपकी नोटबंदी ने क्या किया?
तो आखिर में इस कंक्लूजन में हम आते हैं कि नोटबंदी या Demonetisation कोई सोची समझी निर्णय नहीं, बल्कि एक अहंकारी बादशाह के, एक अहंकारी राजा के अहंकार में लिया हुआ निर्णय था। मैं मोदी जी से नफरत नहीं करता, ना मैं बीजेपी से नफरत करता हूँ, पर हाँ मैं सच्चाई से प्यार करता हूँ, सच्चाई का पुजारी हूँ मैं। सच बोलना धर्म है मेरा, तो सच आप तक पहुँचा रहा हूँ मैं। मोदी भक्त होना गलत नहीं, पर अंध भक्त होना गलत है। To be a Modi follower is a right thing. There's no harm in being a Modi follower, but being a blind follower is a wrong thing. So don't be a blind follower and share this video if you agree with me. In fact, you have to agree with me because I've proven my points. So please share this video and let the truth reach out to as many people possible. Thank you so much.